नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का न्यूज एनालिसिस सेशन के अंतर्गत। इस सेशन में आज हम चर्चा करने वाले हैं जनगणना 2021 के बारे में। जनगणना 2021 के लिए National Population Register NPR को अनिवार्य कर दिया गया है। तो हम जानेंगे जनगणना 2021 के बारे में, NPR के बारे में और जनगणना और NPR के बीच के अंतर को विस्तार पूर्वक समझने की कोशिश करेंगे। आइए शुरू करते हैं आज के डिस्कशन को। साथियों, अगर आपको ये सेशन पसंद आता है तो आप इसे लाइक करें और अपने साथियों के साथ शेयर भी करें, और साथ ही साथ आप इस सेशन का PDF Shashi sir Testbook के टेलीग्राम चैनल पर प्राप्त कर सकते हैं। आइए जानते हैं, सबसे पहले बात करते हैं जनगणना 2021 के बारे में। जनगणना 2021 अपने आप में खास है क्योंकि यह पहली जनगणना है भारत की जो कि डिजिटल तरीके से करवाई जा रही है, यानी पेनटैब मोड में यह जनगणना करवाई जा रही है। ये भारत की, स्वतंत्र भारत की आठवीं जनगणना है और पूरे भारत की सोलहवीं जनगणना है, लेकिन ये एक डिजिटल तरीके से किया जाने वाला पहली जनगणना के तौर पर जाना जा रहा है। अब ये चर्चा में क्यों है मामला? मामला चर्चा में इसलिए है क्योंकि राष्ट्रीय जनसंख्या रजिस्टर, National Population Register, जनगणना 2021 के लिए सरकार के द्वारा National Population Register को अनिवार्य कर दिया गया है, अब मैंडेटरी कर दिया गया है, जो उन नागरिकों को स्वयं गणना करने की अनुमति देता है जो सरकारी प्रगणकों, सरकारी प्रगणक का मतलब होता है गवर्नमेंट इन्यूमरेटर पर विश्वास करने के बजाय स्वयं जनगणना फॉर्म भरना पसंद करते हैं। यानी कि स्वयं जनगणना फॉर्म भरना जो पसंद करते हैं। तो प्रगणक का मतलब क्या होता है? प्रगणक का मतलब होता है जो सरकारी आंकड़ों का इकट्ठा करता है। जनगणना कैसे होता है? जनगणना में घर घर जाकर के आंकड़े इकट्ठे किया जाता है। तो वो आंकड़े इकट्ठे करने का काम कौन करता है? तो वो प्रगणक के माध्यम से आंकड़ों को इकट्ठा किया जाता है। तो अब क्या है कि जो सरकारी प्रगणक पर भरोसा नहीं करते हैं तो वो अपना फॉर्म खुद भी भर सकते हैं, हालांकि इसके लिए उन्हें NPR में रजिस्टर करना जरूरी है और ये रजिस्टर उन्हें डिजिटल तरीके से करना होगा। यानी कि ये मामला न्यूज में आया है कि जनगणना 2021 के लिए अब NPR को अनिवार्य करा दिया गया है।
देखो, ये स्वयं गणना क्या होता है? स्वयं गणना का मतलब होता है स्वयं उत्तरदाता, क्योंकि जनगणना में प्रगणक आपके घर घर जाते हैं, आपसे कुछ आंकड़े की मांग करते हैं, आप उन आंकड़ों को वो खुद फॉर्म फिल कर रहे होते हैं, तो आपको अगर भरोसा नहीं है कि वो फॉर्म फिल करें तो आप खुद से भी उन सारे फॉर्म को फिल कर सकते हो, ऑनलाइन जाकर के आप क्या कर सकते हो, फिल कर सकते हो। तो स्वयं गणना का तात्पर्य होता है स्वयं उत्तरदाताओं द्वारा जनगणना सर्वेक्षण प्रश्नावली को पूरा करना। लेकिन ये सुविधा स्वयं गणना की केवल उन्हीं को दिया जाएगा जिन्होंने NPR को ऑनलाइन अपडेट किया है और स्वयं गणना के दौरान आधार या मोबाइल का होना जरूरी है। आधार या मोबाइल का होना अनिवार्य बना दिया गया है। तो ये स्वयं गणना होता है। तो स्वयं गणना की सुविधा केवल उन्हीं लोगों को उपलब्ध है जिसने NPR को ऑनलाइन अपडेट करा लिया है। अब जान लेते हैं कि अभी ये जो जनगणना चल रही है नाइनटीन ट्वेंटी, ये जो 2021 की जनगणना है जो कि डिजिटल तरीके से कराई जाने वाली जनगणना है, तो इसमें प्रश्नावली क्या कुछ रहने वाला है, किन बातों पर अभी चर्चा चल रही है। आगामी जनगणना पहली बार डिजिटल होगी, जिससे उत्तरदाताओं अपने घरों से प्रश्नावली को पूरा कर सकेंगे घर से। लेकिन जो भी व्यक्ति इस फॉर्म को भरे वो, वो व्यक्ति इस बात का ध्यान रखे कि जनगणना में दिए गए आंकड़ों के अनुसार ही सरकार नीतियों और कार्यक्रमों का निर्माण करती है। इसलिए आंकड़े गलत उपलब्ध नहीं करवाना चाहिए, सही आंकड़े उपलब्ध करवाना चाहिए ताकि देश के आर्थिक विकास की सही पिक्चर पता लग सके और सरकार उसके आधार पर अपनी नीतियों और कार्यक्रमों को तैयार कर सके। तो ये जनगणना को लेकर क्या है कि अभी ये जनगणना डिजिटल होने वाली है और जो आप परिवार के लोग जनगणना के आंकड़े स्वयं ऑनलाइन भी भर सकते हैं। मकान सूचीकरण, मकान लिस्टिंग की प्रक्रिया चल रही है। आवास अनुसूची चरण के लिए प्रश्नावली को अंत, अंतिम रूप दे दिया गया है। हाँ, जबकि जनसंख्या का जो गणना किया जाएगा उसमें क्या-क्या सवाल पूछे जाएंगे ये अभी तय किया जाना बाकी है कि किन-किन मामलों पर प्रश्न पूछा जाने वाला है। लेकिन मकान सूचीकरण और आवास अनुसूची के संबंध में जो सारे प्रश्नावली है उसको तैयार किया जा चुका है। देखो, जनगणना दो तरीके, दो चरण में होता है। जनगणना में पहला जो चरण होता है, पहला चरण में होता है हाउस लिस्टिंग। ये जनगणना का पहला चरण होता है, हाउस लिस्टिंग। और दूसरा चरण होता है आंकड़ों का संग्रहण करना।
दूसरा चरण क्या होता है? आंकड़ों का संग्रहण करना। तो पहला चरण क्या होता है? पहला चरण होता है हाउस लिस्टिंग और दूसरा चरण क्या होता है? आंकड़ों का संग्रहण करना। ये दो चरण में जनगणना को किया जाता है। तो हाउस लिस्टिंग चरण के लिए जो कुछ भी प्रश्न पूछे जाने हैं वो बिल्कुल क्लियर हो चुका है, उस उन प्रश्नावली को अंतिम रूप दे दिया गया है। लेकिन जो आंकड़ों का संग्रहण होगा, जो प्रगणक के द्वारा घर घर जाकर के आंकड़े प्राप्त किए जाएंगे, इन प्रश्नावली को अंतिम रूप दिया जाना बाकी है। तो किन बातों पर प्रश्नावली है? जैसे वर्ष 2011 की तुलना में जो 2021 की जनगणना होने वाली है उसमें एक प्रश्नावली ये भी रहने वाली है कि यात्रा के लिए आप मेट्रो रेल का उपयोग करते हो या नहीं करते हो, ये भी प्रश्न शामिल किया जा रहा है। दूसरा, दिव्यांगों की प्रश्नावली सूची में अब दिव्यांगों की जो लिस्ट था उसको बढ़ा दिया गया है। इसके अंतर्गत एसिड अटैक को, बौद्धिक अक्षमता यानी मेंटली इल पर्सन को, पुरानी तंत्रिका संबंधी बीमारी है या तो फिर रक्त विकार है, इनको भी शामिल कर लिया गया है। अगली जनगणना में यह भी शामिल किया जाएगा कि जो व्यक्ति किराए के मकान में रह रहा है, क्या उसके पास कहीं और घर उपलब्ध है, मतलब अपना घर है या नहीं है, ताकि पता चल सके। अभी क्या होता है कि लोग किराए के मकान पे रहते हैं, फिर वो प्रधानमंत्री आवास योजना के अंतर्गत आवास के लिए अप्लाई कर देते हैं, लेकिन क्लियरली क्या होना चाहिए, ये पता लगना चाहिए कि क्या उसके पास और भी कोई मकान है। फिर है आवासीय परिसर से विशिष्ट दूरी के अंदर पेयजल की उपलब्धता पर भी प्रश्न शामिल है। यानी कि इस बार का जनगणना कुछ खास होने वाला है। सरकार कई बिंदुओं पर अब प्रश्न को शामिल कर रही है कि अगर किसी का घर है तो घर है कि नहीं है, अगर किराए के मकान में रह रहा तो कहीं और तो घर इसके पास नहीं है। दूसरा, जो घर है इसके पास उसके कितना दूरी पर पेयजल की सुविधा उपलब्ध है, बिजली की सुविधा उपलब्ध है या नहीं है, गैस कनेक्शन है या नहीं है। यानी सरकार को एक वास्तविक आंकड़े पता चल सके और जिससे सरकार जीवन की मूलभूत आवश्यकताओं को प्राप्त कराने में नीतियों और कार्यक्रमों का निर्माण कर सके। तो ये तो जनगणना 2021 के लिए कुछ खास बातें थीं। अब हम जानते हैं NPR के बारे में, जो कि चर्चा में बना हुआ है, क्योंकि जनगणना 2021 के लिए NPR को अनिवार्य करा दिया गया है। जब 2019 में नागरिकता संशोधन अधिनियम आया था तब NPR को लेकर खूब विवाद हुआ था। विपक्षी पार्टियों के द्वारा और देश के एक बड़े वर्ग के द्वारा NPR का लगातार विरोध किया जा रहा था, क्योंकि NPR के द्वारा कई ऐसे सवाल पूछे गए थे, जैसे माता-पिता का जन्म स्थान क्या है, उनकी जन्म तिथि क्या है। तो कई ऐसे सवाल रहे थे जिसके आधार पर काफी चिंताएं व्यक्त की जा रही थी कि जो बाहर से आने वाले अवैध प्रवासी हैं उनका आसानी से पता लग जाएगा और फिर सरकार उन्हें आइडेंटिफाइड करके डिटेंशन कैंप में डाल देगी। क्योंकि जो एनआरसी होने वाला है, देखो दो चीजें हैं, इन दोनों में अंतर आपको पता होना चाहिए। एक है NPR.
और एक है एनआरसी। ये दोनों में अंतर क्या है? NPR का मतलब होता है राष्ट्रीय जनसंख्या रजिस्टर, National Population Register, राष्ट्रीय जनसंख्या रजिस्टर, ठीक है। जबकि एनआरसी का मतलब होता है राष्ट्रीय नागरिकों की सूची, राष्ट्रीय नागरिक रजिस्टर कहा जाता है। इसको क्या कहा जाता? राष्ट्रीय नागरिक रजिस्टर कहा जाता। देखो दोनों में अंतर है। यहां नागरिक का मतलब है कि केवल भारत का नागरिक, तो जो भी व्यक्ति इस एनआरसी में शामिल हुआ वो भारत के नागरिक के अंतर्गत माना जाएगा, और अगर शामिल नहीं हुआ तो वो भारत के नागरिक के अंतर्गत माना नहीं जाएगा, यानी कि वो अवैध प्रवासी मान लिया जाएगा। जबकि जनसंख्या की बात करते हैं तो इसमें दोनों लोग आ जाते हैं। जनसंख्या में यहाँ पे निवासी आता है और निवासी की एक विशेष परिभाषा रखी गई है, और वो क्या कहता है आइए समझते हैं। NPR के अंतर्गत जो निवासी की परिभाषा है वो कहता है एक सामान्य निवासी वह व्यक्ति है जो किसी स्थान पर छह महीने से लगातार रह रहा है और अगले छह महीने तक और रहने की इच्छा रखता हो तो उसे निवासी कहा जाएगा, है ना। यानी कि एक सामान्य निवासी जनरल रेजिडेंट वह व्यक्ति है जो किसी स्थान विशेष पर छह महीने से रह रहा हो और अगले छह महीने और वहां पे रहने के लिए प्रतिबद्ध है, उसे समान निवासी कहा जाएगा। और NPR के अंतर्गत समान निवासियों की सूची का पता लगाया जा रहा है। यहाँ पे किसका पता लगाया जा रहा? यहाँ पे समान निवासियों की सूची बनाया जा रहा है। देखो इस लिस्ट के आधार पर यह पता लग पाएगा कि कौन भारतीय है और कौन बाहर से आकर रहने वाले यहाँ पे लोग हैं जिसने अपना डेटा दिया है। और इस प्रकार से NPR पहला स्टेज है एनआरसी का। पहले सरकार NPR करेगी और फिर एनआरसी करेगी। ऐसा नहीं कि NPR नया नया किया जा रहा है। 2010 में पहली बार NPR को किया गया था, 2015 में NPR के आंकड़ों को अपडेट भी किया गया था और अब फिर से 2021 में NPR को किया जा रहा और इस NPR के आधार पर फिर एनआरसी लिस्ट को तैयार किया जाएगा ताकि भारत में एक आइडेंटिटी कार्ड बनाया जा सके जिसे नेशनल आइडेंटिटी कार्ड हम कहेंगे, वन आइडेंटिटी कार्ड। अभी ड्राइविंग लाइसेंस के लिए अलग कार्ड चाहिए, वोटर आईडी कार्ड के लिए अलग चाहिए, आधार कार्ड अलग चाहिए। अगर हम एक कार्ड बना देंगे तो इन सारे कार्ड को एक ही कार्ड में समाहित कर लेगा। तो ये NPR क्या है? NPR एक ऐसा डेटाबेस है जिसमें देश के सभी समान निवासियों की जानकारी होती है। इसका उद्देश्य देश में रहने वाले लोगों का एक व्यापक डेटाबेस प्रदान मतलब बनाना होता है ताकि पता चल सके सारे देश के लोगों का निवास करने वालों का आंकड़ा पता चल सके। ये कब किया जाता है? ये जब जनगणना के हाउस लिस्टिंग चरण के दौरान घर घर जाकर के किया जाता है। पहली बार 2010 में किया गया था, 2015 में अपडेट किया गया।
और इसमें 119 करोड़ निवासियों का विवरण पहले से ही सूचीबद्ध है। अब इसे फिर से अपडेट किया जा रहा है NPR को। अभी देखो ये विवादों में क्यों था, क्योंकि कुछ सवाल ऐसे पूछे गए थे जैसे माता पिता का जन्म स्थान क्या है, माता पिता की जन्म तिथि क्या है। इससे ये पता लग पाएगा कि कौन बाद में भारत में प्रवेश किया है और कौन मूल रूप से भारत में निवास कर रहा है। तो इससे सरकार को एनआरसी तैयार करने में सुविधा होगी और इसीलिए सरकार NPR में इन सभी सवालों को पूछना शुरू किया है। देखो इसका कानूनी प्रावधान क्या है। NPR नागरिकता अधिनियम 1955 और नागरिकता नियम 2003 के प्रावधानों के अंतर्गत किया जा रहा है और अब भारत के प्रत्येक समान निवासी को NPR में पंजीकरण कराना अनिवार्य है इस नागरिकता नियम 2003 के अंतर्गत। इसका फायदा क्या है, महत्व क्या है? पहला, भारत को एक बेहतर आंकड़ा मिल जाएगा, एक्चुअल आंकड़ा मिल जाएगा कि भारत में कितने निवासी हैं, कहाँ कहाँ का निवासी है, किस किस देश का रह रहा है, और ये किसी भी देश को अधिकार है कि वो अपने देश के निवासियों की सूची को तैयार कर सकता है। दूसरा, जब हमें एक प्रॉपर लिस्ट पता चल जाएगा तो इससे हमें सरकार को अपनी नीतियों को बनाने में सहूलियत होगी, क्योंकि नीतियां तो अपने देश के लोगों के लिए बनाया जाएगा ना, तो सहूलियत होगी। दूसरा, राष्ट्रीय सुरक्षा में भी पता रहेगा कि कौन लोग बाहर से आकर निवास कर रहा है, कौन लोग बाहर से आकर नहीं निवास कर रहा है, तो नेशनल सिक्योरिटी को भी बेहतर बनाने में मदद मिलेगी। और इसे जो है लाभार्थियों को बेहतर तरीके से लक्षित करेगा, यानी एक्चुअल जो बेनिफिशियरी है, targeted delivery of to the beneficiary हो पाएगा। जो सरकार की लाल फीताशाही है, सरकार अपनी लचर व्यवस्था से बेनिफिशियरी को आइडेंटिफाइड करने में चूक कर देती है, जिसमें योग्य व्यक्ति लाभ प्राप्त करने से वंचित रह जाते हैं, तो वो भी समस्या का निदान हो पाएगा और एक्चुअल लोगों तक इसका पहुंच पाएगा। यह सरकार द्वारा हाल ही में जारी किया गया, जो सरकार अभी एक पहचान पत्र की बात कर रही है, सिंगल आइडेंटिटी कार्ड की बात कर रही है, उसको भी सुनिश्चित किया जा सकेगा। वन आइडेंटिटी कार्ड, जिसके अंतर्गत Aadhaar card, ID card, banking card सब एक ही में शामिल हो जाएगा, अलग अलग कार्ड की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। तो ये NPR का विशेष महत्व है, क्योंकि NPR के माध्यम से सरकार अपने लिए बेहतर कार्यक्रमों और योजनाओं को तैयार कर सकती है, उस एक्चुअल डेटा पता चल जाएगा। तो जनगणना और NPR में बेसिक डिफरेंस क्या है? देखो, अगर हम जनगणना की बात करें तो जनगणना को जनगणना अधिनियम 1948 के अंतर्गत किया जा रहा, जबकि NPR को सिटीजनशिप नागरिकता नियम 2003 के माध्यम से किया जा रहा है। इसका उद्देश्य क्या है? सेंसस का उद्देश्य होता है असेसमेंट करना, आकलन करना, देश में नीतियों को बनाना, प्लानिंग करना, ताकि सरकार को नीतियों और कार्यक्रमों को बनाने में सहूलियत हो। लेकिन जो NPR है, इसका उद्देश्य होता है एक national register of Indian citizenship बनाना। इसका क्या काम होता है? एनआरआईसी बनाना, यानी भारतीय नागरिकों का, भारतीय निवासियों का सूची तैयार करना, ताकि इस आधार पर आगे एनआरसी को अपडेट किया जा सके। इसके अंतर्गत साक्षरता से जुड़े मामले रहते हैं, जनगणना इतने के अनुसार क्या साक्षरता था, माइग्रेशन का मामला रहता है, इसके अलावा एम्प्लॉयमेंट का मामला रहता है, इनकम का मामला रहता है। लेकिन NPR में जैसे बर्थ डिटेल ऑफ पेरेंट, कई डॉक्यूमेंट पूछा जा रहा है। NPR का डेटा कॉन्फिडेंशियल नहीं है, जबकि सेंसस का डेटा एनोनिमस होता है, कॉन्फिडेंशियल होता है, क्योंकि सरकार ओवरऑल पता लगाती है कि अच्छा कितना कुछ है एक्चुअल में। Punishment, no punishment for non disclosure, लेकिन NPR के लिए पनिशमेंट है अगर आप आंकड़े को जानकारी नहीं देते हो तो, क्योंकि एक संप्रभु राष्ट्र को ऐसी सूची तैयार करने का पूरा पूरा अधिकार है। तो अगर कोई व्यक्ति NPR में आंकड़े जमा करने से मना करता है तो उसे इसके लिए दंडित किया जा सकता है। और जनगणना तो केंद्रीय सूची का विषय है, संघ सूची का विषय है, केंद्र सरकार के द्वारा करवाया जाता है। और जब जनगणना कराया जाता है तो जनगणना के हाउस लिस्टिंग चरण के अंतर्गत ही NPR को भी करवाया जाता है। तो ये तो सेंसस और NPR में अंतर था। और आखिरी अंतर था कि NPR, सीएए और एनआरसी में अंतर क्या था, क्योंकि ये बहुत ज्यादा विवादित रहा था। NPR का मतलब राष्ट्रीय जनसंख्या रजिस्टर, सीएए का मतलब होता है सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट, नागरिकता संशोधन कानून, और एनआरसी का मतलब नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजनशिप। देखो NPR केवल निवासियों की सूची है, केवल निवासियों की सूची है, ताकि इस डेटा का सरकारी योजनाओं में इस्तेमाल किया जाएगा। और इसके अंतर्गत निवासी का मतलब होता है कि जो छह महीने से भारत में रह रहा हो और छह महीने और रहने के लिए प्रतिबद्ध हो। हालांकि NPR नागरिकता नहीं देगा और ना ही राष्ट्रीयता देगा, ना तो नेशनैलिटी देता है और ना ही सिटीजनशिप देता है। ये एक प्रकार का निवासियों का लिस्ट केवल प्राप्त प्राप्त किया जा रहा है। कई सारे सवाल तो जरूर उठ रहे हैं कि आखिर जब आधार कार्ड है ही, जब पैन नंबर है ही, जनगणना है ही, तो फिर NPR क्यों कराया जा रहा। खैर वो सवाल अलग है। सरकार कहना है कि आधार नंबर में कई सारे डुप्लीकेशन है। अब इस यहाँ पे ये एक निवासियों की सूची है जिसके अंतर्गत सरकारी योजनाओं को बेहतर तरीके से तैयार करने के लिए आंकड़े इकट्ठा किया जा रहा है।
जबकि नागरिकता संशोधन कानून क्या था? तीन देश, अफगानिस्तान, बांग्लादेश और पाकिस्तान से छह अल्पसंख्यक समुदाय जो कि धार्मिक रूप से प्रताड़ित हैं, हिंदू, सिख, बौद्ध, जैन, ईसाई और पारसी, अगर ये 31 दिसंबर 2014 से पहले भारत आए हैं तो इन्हें प्राकृतिकरण के आधार पर केवल पांच वर्ष के निवास पर इनको नागरिकता प्रदान कर दिया जाएगा। जबकि एनआरसी जो है ये भारतीय नागरिकों का एक रजिस्टर है कि जो भी इस रजिस्टर में शामिल है वह भारत का नागरिक है और जो नहीं है उसे अवैध प्रवासी मान लिया जाएगा। तो ये तीन अंतर हैं किसके बीच में? NPR, सीएए और एनआरसी के बीच में। तो हमने दोनों बातों की चर्चा किया कि जनगणना और NPR के बीच अंतर क्या है, एनआरसी और एन, NPR के बीच अंतर क्या है, NPR क्या है, इसका महत्व क्या है, जनगणना 2021 में किन बातों को लेकर के अभी मामला सामने आया था। तो ये था आज का न्यूज एनालिसिस सेशन। आप इस पूरे सेशन की पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो Shashi सर testbook के टेलीग्राम चैनल पर, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ठीक है साथियों, तो आप जरूर बताइएगा कि आपको ये सेशन कैसा लगा, आपके ये नॉलेज को इम्प्रोवाइज करने में सेशन कितना उपयोगी साबित हो रहा है, आप कमेंट बॉक्स में हमें इसके बारे में जरूर बताएं। ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद आप सबका इस सेशन के साथ जुड़ने के लिए। मुलाकात होगी अगले सेशन में, तो बात करेंगे नए टॉपिक की। ठीक है, तब तक के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू साथियों।